नमस्कार, आपका स्वागत है ARCHANA हिडेन recipe में। तो चलिए झटपट से बनने वाली तिल गुड़ की लड्डू बनाते हैं और बादाम की चिक्की बनाते हैं, जो खाने में बेहद स्वादिष्ट लगती है और ठंड में तो खाई जाती है और ख़ासकर Maker Sankranti, लोहड़ी सब पर रहा है दोस्तों, तो इस पर तो खाई ही जाती है। आग भी सेकी जाती है और खाई जाती है और खाने में ग्रुप में बहुत ही अच्छा लगता है। तो मैं इस तरह से बनाई हूँ कटोरी में। अगर सांचा नहीं भी है तो इस तरह से आप पतले पतले बना लेंगे और ये बहुत आसान से ये नो Fail recipe है। कोई बिगनर भी इसको आराम से बना लेगा और बनाने में बहुत मज़ा आता है, एक क्रिएटिव काम जैसा लगता है। तो आप ज़रूर एक बार अपने घर पे बनाएं, मार्केट से तो खाते ही रहते हैं, तो घर पे भी बना के खाना अच्छा लगता है। ये देखिए कितना बारीक बनाई हूँ। ये गुड़ की है, चीनी की बिल्कुल भी नहीं है। मैं गुड़ इस्तेमाल की हूँ और अच्छे क्वालिटी के गुड़ में लेके बनाई। तो सबसे पहले मैं दो कप बादाम ली हूँ, साढ़े तीन सौ ग्राम के लमसम मैं ली हूँ। मैं एक नापी से बना रही हूँ दोस्तों। इसमें बहुत सारा बन के तैयार हो जाएगा। एक कप एंड वन थर्ड ली हूँ मैं इस तरह से। एक बार ज़्यादा बादाम डाल भी देंगे तो भी अच्छे से नहीं भूनती है, बहुत देर लगता है। और बादाम का जो भी कचरा है उसको आप पहले ही से निकाल के साफ़ कर ले। मैं साफ़ कर ली थी, फिर भी एक दो बचा हुआ था। और ये Maker Sankranti में ज़रूर बनता है। इस तरह से मैं बादाम को भी भूंज ली हूँ और तिल को भी। ये सब भूंज के पहले से मैं रख दे रही हूँ ताकि थोड़ी ठंडी हो जाए। कढ़ाई एक बार गुड़ की हो जाएगी। एक ही कढ़ाई में बहुत ज़्यादा आपको ज़्यादा कढ़ाई गंदा करने की ज़रूरत नहीं, एक ही कढ़ाई में बन के तैयार होगी। और ये थोड़ी ठंडी हो रही है तो इसको मैं कपड़े से रगड़ के साफ़ कर लूँगी, जितना छिलका उतरता है वो उतर जाएगा। और इस तरह से मैं छोटी वाली कटोरी ले ली हूँ ग्रीस करके, और कुछ मिठाई का डब्बा का ढक्कन है उसको भी ले ली हूँ। और पत्ते के दोने में भी आप बना सकते हैं, जिस तरह से चाट खाने वाली पत्ता वाला डो दोना आता है उसमें भी बहुत आसानी से चिपकती है, उसमें ग्रीस करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। ये गुड़ को मैं इस तरह से चाकू से काट के ले ली हूँ। बहुत ज़्यादा गुड़ भी मैं नहीं डालूँगी, बहुत गुड़ गुड़ लगे, मीठा लगे तो वो भी अच्छा नहीं लगता है चिक्की। कम मीठा और टेस्टी खूब सारी मूंगफली वाली चिक्की मैं बना रही हूँ, जिसमें गुड़ की मात्रा कम होगी, मूंगफली की मात्रा बेहद ज़्यादा होगी। अगर आप मेरी वीडियो से कहीं से भी कनेक्ट कर पाती है ARCHANA हिडेन recipe को आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है दोस्तों। एक चम्मच साथ में घी, ये कोई कंपलसरी नहीं, ये ऑप्शनल है, आप डालें। इससे एक साइन आती है बस, और कुछ भी नहीं।
इस तरह से गुड़ गुड़ में मैं पानी नहीं डाली हूँ दोस्तों, आप चाहें तो एक चमचा, दो चमचा डाल सकते हैं। पानी डाल देने से है ना कि टाइम टेकिंग होता है, गुड़ को देर तक घाटना होता है, जल्दी से वो क्रंच नहीं आ, आ पाता है। सुन कितना क्रंच इसका हाई है। तो ये बन के तैयार हो गई है। जब ये बन जाए उसी के एक पिंच मीठा सोडा मैं डाली हूँ। इससे बहुत अच्छा मतलब चिक्की में फ्लिकी टेस्ट आता है, खाने में बहुत कड़ाक से नहीं आवाज़ आती है, अच्छे से आप कोई सॉफ्टली कटती है, टूटती है। इस तरह से मैं अच्छे से मिला के, अभी गैस जल रही है, मैं अच्छे से मिला के गैस को बंद कर दूँगी। मिलाने के बाद गैस को बंद कर दूँगी। अगर आपसे अगर चिक्की ठंडी हो रही है तो आप इसी तरह मतलब गैस बंद करके गैस के हीट पे ही रखे रहें और फटाफट बनाएं। अगर नए हैं तो एक्सपर्ट नहीं है तो इस तरह से बनाएं, नहीं तो किसी के सहायता से फटाफट एक कटोरी में डालते जाएं और दूसरा कोई दबाते जाएगा इस तरह से। अब बहुत ठंड है दोस्तों, इसलिए थोड़ी जल्दी से ठंडी हो जा रही है इस तरह से। अगर मेरी वीडियो पे नए हैं तो लाइक ज़रूर करें, वीडियो कहीं से भी अच्छी लगी हो तो लाइक करें, आप वीडियो पे नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें दोस्तों। आपकी सपोर्ट की बेहद ज़रूरत है, आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें बेल आइकन पे क्लिक करके और वीडियो फुल वॉच करें दोस्तों, तब भी समझ में आएगी। और ये हम लोग रेगुलर बनाते हैं तो बहुत सारे मतलब गलती सही करके बहुत अच्छे से सीखी हुई हूँ, तो आपको बिल्कुल आपका कोई भी रेसिपी ख़राब होने वाली नहीं है। इस तरह से अगर हम बताते, और देखिए कितना पतला और कितना कम गुड़ में बन के तैयार हुई है। अगर आप अपने फैमिली या फ्रेंड में इस तरह से करके आप देंगे तो भी आप तारीफ़ ही पाएंगे। एक पैकेट में बना के इस तरह से आप अपने दोस्तों के पास ले जाएंगे तो। और निकालना बेहद आसान है, हल्का सा अभी तो थोड़ी गर्म है, थोड़ी ठंडी हो जाएगा, मैं फटाफट कर रही हूँ इस तरह से निकाल के, क्योंकि हम वीडियो शूट कर रहे हैं इस तरह से। और निकालना बिल्कुल आसान है, बहुत ज़्यादा इसको चम्मच से घुमाना या चाकू से घुमाना नहीं पड़ता है, आराम से फटाफट निकल जाती है। और ठंडी होने पे ही निकाले, नहीं तो थोड़ी टूट टूटने का भी डर रहता है, क्योंकि बहुत क्रंची और खस्ता बन के तैयार होती है। आपके सामने ही मैं निकाल रही हूँ और फटाफट विदाउट किसी के हेल्प से मैं बनाई हूँ। देखिए मैं कस के पटक दी तो एक थोड़ा टूट गया। अब ये ठंडी हो रही है, ये लास्ट में थी इस कढ़ाई। अगर ठंडी हो भी जाती है तो कढ़ाई को फिर से गैस पे स्लो आंच पे रख दे और उसी कढ़ाई में फिर से मैं एक चमचा पानी ली हूँ ताकि इसमें गुड़ जले ना, मतलब पहले से गुड़ चिपकी हुई है कढ़ाई में। और बर्तन भी आपका बहुत कम गंदा होगा, एक ही कढ़ाई में आप गुड़ की तिल गुड़ की चिक्की बना लें, मुरमुरे की चिक्की या मुरमुरे का लड्डू जो भी है बना लें।
मैं थोड़ा सा तिल डाली हूँ, वो मैं पानी में टेस्ट कर ली थी, वो उस तरह से क्रंच हो गया है। मैं बार बार एक ही चीज़ को नहीं दिखा रही हूँ। ये करीब 300 ग्राम के लमसम तिल है और 200 ग्राम के लमसम गुड़ मैं डाली हूँ। गुड़ की मात्रा आप कम ही रखें तो आराम से बन जाएगी। बहुत ऐसा बराबर मात्रा रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर 300 साढ़े तीन सौ ग्राम मूंगफली लिए हैं तो उसकी मात्रा आप 200 ग्राम या 200 से भी कम रखें, सवा सौ, दो सौ, सवा सौ ग्राम रखें तो आराम से बनी। देखिए कितनी अच्छी लग रही है। वीडियो कहीं से भी अच्छी लगे दोस्तों तो एक लाइक तो बनता है, ज़रूर करें। वीडियो पर नया तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. Bye bye, take care, happy Makar Sankranti, happy Lohri. सबको स्वस्थ रहे, मस्त रहे।